लड़का लड़की के प्रेम परसंग के कारणे घटना घटी है तो इसमें शे लोग वोको गोली मारीगे हैं जिसमें दो के घटनास तर्थ मुर्तु होने की बात आ रहे हैं जट पूजा के मौके पर सुबह वाले अर्ध के दिन सोमवार को घाट से लोट रहे एक परिवार परसंगी इवक ने लखिस रह में तावर तोड़ गोली चला दी थी इसमें एक ही परिवार के छलों को गोली लगी थी दो भायों की मौत हो गई जबकि घर के चार सदस गहायल हैं दरसल इस मामले में पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है घटना में कुछी घंटों बाद पुलिस ने चाच और पूस्ताच में कई जानकारी हाथ लग गए दरसल सोमार को पुलिस ने इस मामले में बयान जारी किया और इससे घटना के पीछे की जूड़ी वज़ा भी सामने आई है पुलिस का कहना है कि लखी सराय के कबईया थाना छेतर में हुई घटना पुरी तरा प्रेम परशंग का मामला है फायरिंग करने वाले आरोपित इवक आसीश चौधरी ने पांच साल पहले ही दुर्गा कुमारी से साधी की थी आसीश चौधरी को इस दोरान पता चला कि उसकी पत्नी का किसी अन्य वैक्ती से संबंध है जिसके चलते पती पत्नी में बिवाद भी हुआ था इसके चलते बात यहां तक पहुँच गए तरसल बिवादों के बाद दुर्गा कुमारी ने आसीश के साथ रहने से मना कर दिया था हलाकि आसीश चौधरी उसे अपने साथ रखना चाहता था दुर्गा के माता पिता से भी दुर्गा को अपने साथ रखने के संबंध में आसीश की बाच्चीत हुई थी हलाकि लड़की के माता पिता भी नहीं माने इसी आक्रोस में आसीश चौधरी ने सोमार को इस घटना को अंजाम दिया अलाकि पुलिस ने कहा है कि जाती है तनाव जैसी अब तक कोई बात नहीं है असीश चौधरी द्वारा लिखित दस पन्नों का एक नोट बरामद हुआ है इसमें इन सारी बातों का जिक्र किया गया है असीश चौधरी ने चार सहयोग्यों को हिरासत में लेकर पुष्टाच की जा रही है घटना में प्रयूप तहां थियार को भी बरामद किया गया पुलिस की टीम असीश की गिरफतारी के लिए छापे मारी कर रही है लखिस राय में सोमवार की सुभा च्छ लोगों पर एकी वक ने तावर तोर फायरिंग कर दी थी इस घटना में दो भायों की मौत हो गई चार लोग गंभिर रुप से अभी भी घायल है जिन में से तीन लोगों का पटना और एक का लखिस राय सदर अस्पताल में इलाज चल रहा है गायलों में मिर्तक दोनों भायों की पत्नी, बहन और पिता सामिल है तरसल पताते की गोला बारी के बाद शुरुवात में बाद सामने आई कि आसीस और दुर्गा की साधी पहले हो चुकी है पुलिस को जाज के दौन मिले नोट और आसीस के चार सहयोगियों से पुछता अचकवाद कुछ कुछ चीजे जो सामने आ रही है अब पुलिस लगातार तफ्तीस में जुटी हुई है और ऐसे में अलग-अलग जो खुलासे हैं वो किये जा रहे है घटना का एक नया मोर जो है वो निकल कर सामने आया है एक नोट मिला है दसपनों का उसमें जो तमाम बाते लिखी है उसके तोर पर भी पुलिस कई बड़े खुलासे कर सकती है हलाकि जो हथियार उप्यूत किया गया था यूज किया गया उस घटना के अंजाम देने के लिए वो भी पुलिस द्वारा ले लिया गया बरामद कर लिया गया है तमाम जो जानकारी है वो पुलिस जुटाने में लगी हुई है हलाकि जो इस्थिती है अभे भी चार लोग गंभीर रूप से घायल है जिन्दा इलाज चल रहा है तीन लोग पटना में और एक लखी सराय सदर अस्पताल में भरती है कही ने कही बड़ा खुलासा जो है वो पुलिस की ओर से किया गया है अभी और क्या कुछ निकल कर सामने आता है ये भी देखना दिल्चस्प होगा हलाकि इस चीज को लेकर आपका क्या मानना है कमेंट सेक्षन में रखेगा ऐसे ही तमाम खबरों के लिए दा इडिया टॉप को सब्सक्राइब कर लीजिए फेसुप पर देख रहा है तो लाइक और शेयर कर दीजे धन्यवाद